वियानको जिस्मी से देखी आधारा सम्म चुलो चोको संगेई घर बाहिर का काम मा समेद वेस्त रहनी दोईलिह का दुर्गम गाउं का महिलाहरू का सास्ती अनिकन छन। रोजगारीको खोजीमा अधिकाम स गाउं का पुरुसरू भारत था तेश्रो देश पलायन होदा गाउं मा रहेका महिलाहरूलाई दोहरू जिमेवारी पुरागर्न कठेन छा। मातार नांदारा दैलिक का ग्रामीर बस्ती का पर्तिनी दी आवाज होन गर्मुली पुरुसरू कामको खजीमा कालापाहर्ती रा धाउने गर्दा चन। चुलो चौको देखी घर चलाऊना ज्यालादारी का काम मा समेट मैलाहरू खटिनू पर्छा। बिहाने चार बजे शुरू होने उनिहर को दैने की काईले ता मद्दे राज समापनी चली रहन चा। गाउमा कईले काई मात्रे पाईने काम रा तेस बाटा प्राप्त होने निवना ज्यालाले। चौराचोरी को भरन पोसर रा पड़ाई खर्चा जुटाउना इमाईलाहरलाई कमती दुखा चाईना। पुरुषमान चे इंदिय नगर आमीले खानलाहन पोग दूएना। खानलाहन पोग दूएना। चाईना समानि पोग दूएना वड़ाई तैसानीव प्राभाईनां। तर राप्धा जुत पाईना। मेला पाद धिक्की जातो बस्तु भाव को हेर चाहा देकी अर्म पर्म समेत मैलाहर ले भ्यावनु पर चाहा जुगाउं देकी गरिवी को दुस्चक्रमा पिल सिदे आयका मैला लाई इस्तानी इस्तार मा आय अर्जन का केई काम पाई आले मा पनी अपर्त चेरूपले पिवेत भगनु पर्चा कमा उनु परनी बाद्यतामा परे रा अधिकांग सा पुरुषले गाउं छोर्दा हाल नाया सामाजिक आर्थिक परिवेश देख्येको छा दोहरो जिम्हारी में रहेका ग्रामिड मैला को चेतना इस्तार बढ़ाई उनियर को आर्थिक सुनिसता बढ़ाउने तरपा सरकार वाला निकायले रणानोतिक योजना तर्जुमा गर्नु आबसेक देखिन छा कांतिपूर समचार का लागी चक्रवंडारी दैलेक